ट्वेल्थ वाले सभी स्टूडेंट्स ध्यान दें, ट्वेल्थ क्लास देखिएगा, ठंड बहुत ज़्यादा है तो अपने स्वास्थ्य का भी ध्यान रखें और पढ़ाई भी करते रहें। आज मैं आपको ट्वेल्थ क्लास के सारणिक वाले आठ अंक के प्रश्न आपको देने वाला हूँ। आठ और पाँच अंक वाले दोनों प्रश्न एक ही वीडियो में डाल दिए हैं। मात्र सारणिक के मात्र बारह प्रश्न छांटे, जिसमें से एक क्वेश्चन तो डेफिनेटली एक हज़ार परसेंट आपका आठ नंबर में आएगा इन सवालों में से, और एक क्वेश्चन आपका पाँच नंबर में आएगा। आठ पाँच तेरह, तो इस वीडियो में बारह क्वेश्चनों से आपके तेरह नंबर क्लियर हो जाएंगे। साथ में एक चीज़ और ध्यान दीजिए, जो स्टूडेंट्स ये बोल रहे थे सर हमको ये क्वेश्चन दिखाई नहीं देते हैं, तो वो वीडियो क्वालिटी को बढ़ा लिया करें। आप वीडियो क्वालिटी वीडियो क्वालिटी को तो रखते हो एक सौ चौवालीस और दो सौ पर, दो सौ बीस, दो सौ चालीस इस तरीके से रखते हो, तो उसमें दिखेगा कहाँ से? जब क्वेश्चन आपको लेने हैं, स्क्रीनशॉट लेना है, तो उस क्वेश्चन को प्रॉपर अच्छी तरह से देखने के लिए आपको वीडियो को कम से कम चार सौ साठ या तीन सौ चौवालीस कितना रहता है, तीन सौ बीस, तीन सौ बीस पर कर लिया करिए, ठीक है। तीन सौ बीस या चार सौ अस्सी पर कर लीजिए या सात सौ बीस पर कर लिया करिए, तो उसमें अच्छा दिखाई देता है। ज़्यादा एमबी का ज़्यादा अंतर नहीं पड़ता है, थोड़ा थोड़ा आप वीडियो को तेज तेज देखिए और जल्दी जल्दी अपने सवालों को स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। आज आपके सारणिक के दिए इन सभी सवालों को जो मैं आपको सवाल प्रोवाइड करा रहा हूं, इन सभी का सॉल्यूशन भी मैं आपको दूंगा। साथ में एक चीज़ और सुन लीजिए, जिन स्टूडेंट्स ने अभी ये देखिएगा, ये वाली वीडियो सौ न्यूमेरिकल्स वाली नहीं देखी है तो जाकर देख लीजिएगा, उसमें सौ न्यूमेरिकल्स को ही मैंने सत्तर बना दिया है कंप्रेस करके, तो घबराए नहीं, उसमें सत्तर न्यूमेरिकल दे रखे हैं तो उसका मतलब वो सौ ही न्यूमेरिकल है। सौ न्यूमेरिकल्स में एक एक सवाल में दो दो चीज़ पूछ ली है, तो वही सौ न्यूमेरिकल्स को सत्तर में कन्वर्ट कर दिया है, ठीक है। दूसरी बात, इसकी लिंक भी लगा दूंगा, सौ न्यूमेरिकल्स एक ही वीडियो में एक ही पीडीएफ में दे दिए हैं सारे, उनको प्रैक्टिस करिएगा। और एक मैथ की स्ट्रेटजी की वीडियो कि कौन से चैप्टर से कितने क्वेश्चन आते हैं और कौन से चैप्टर में से पहले तैयारी करनी है आपको, कौन से चैप्टर की बाद में करनी है, और किस चैप्टर में से आठ नंबर का प्रश्न आएगा, तो वो सारी चीज़ें मैं इस वीडियो में बताऊंगा, अभी बनाऊंगा थोड़ी देर में, क्योंकि रात के अभी ढाई और तीन के लगभग बज रहे हैं, ठंड भी काफ़ी है, टोपा भी देख रहे हो आप, बहुत ज़्यादा कोहरा भी दिखाई दे रहा होगा आपको, बहुत ज़्यादा ठंड है। लेकिन आप भी, मैं भी ठंड में आपके साथ मेहनत कर रहा हूँ, तो आप भी ठंड में मेहनत करिए और पढ़ाई करते रहिए, ठीक है। अब ये वीडियो कल शाम तक अपलोड हो ही जाएगी, अदरवाइज कल दस बजे दिन में डाल देंगे, कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि एडिट करना भी रहेगा, ठीक है। और अभी मुझे वीडियो भी बनानी है, तो फिलहाल के लिए मैं इतना बता रहा हूँ आपको कि इन क्वेश्चनों को ले लीजिए, इन क्वेश्चनों की ही प्रैक्टिस कीजिए। सबसे पहले आपको पढ़ना है, पढ़ने के लिए जो मैं क्वेश्चंस बता रहा हूँ। और हाँ, 2022 में जो पेपर आया था मैथ का, वो उसकी पीडीएफ में डाल दूंगा कल, और 2020 में जितने भी क्वेश्चंस पेपर थे, 2020 में जितने पेपर आए थे उनकी पीडीएफ डाल दूंगा, क्योंकि 2021 में तो पेपर हुए नहीं है। 2020 और 2022 में जितने भी पेपर आए थे उन सारी पीडीएफ आपको दे दूंगा, तो आपको पता चल जाएगा कि पेपर किस तरीके का आ रहा है, ठीक है। बाकी मिलेंगे एक खूबसूरत सी वीडियो में, और इन क्वेश्चनों को ले लीजिए, क्वेश्चन आप डिस्प्ले पर दिखाई देंगे एक एक करके, उन सभी को देख लीजिएगा। वीडियो को लाइक करना, अपने दोस्तों तक शेयर भी करना, ओके। देखिएगा, ये लिख रहे हैं सारणिक, सारणिक के आठ व पाँच अंक वाले प्रश्न है, स्पेशली इसमें आठ अंक वाले प्रश्न है और पाँच अंक वाले सारे प्रश्न मैंने दे दिए हैं, इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट मात्र दस या ग्यारह कुछ प्रश्न है, उन सभी को देखिएगा, सिद्ध कीजिए। इस तरीके से आएगा सारणिक का सिद्ध करने वाला प्रश्न किस तरीके से आएगा ये देखिएगा, A plus B, B plus C, C plus A, B C A और सी ए बी। तो ये बराबर आपको ये प्रूफ करना है आपका इस तरह से three A B C minus A की पावर क्यू, यानी कि ये ए की पावर तीन है और यहाँ पे ये माइनस बी की पावर तीन है और ये यहाँ पर सी की पावर तीन है। याद रखना, ये नहीं देख पा रहे हो तो वीडियो क्वालिटी को बढ़ा लिया करो ताकि आपको ये सब कुछ दिखाई दे। तो A B C minus A की पावर क्यू, बी की पावर क्यू और सी की पावर क्यू। ओके, चलिएगा ये देखिएगा अगला प्रश्न ये है दूसरा, x प्लस वाई ये दे रखा है x प्लस वाई एक्स और ये वाई है, ये दूसरा जेड प्लस एक्स और ये है आपका, ठीक है। तो ये प्रूफ में क्या करना है, x plus Y plus Z ये एक ब्रैकेट है और दूसरा एक्स माइनस जेड का होल स्क्वायर। देख लीजिए इतनी बार आ चुका है, ये 2022 में भी आया था, ठीक है। चलिएगा बहुत ही प्यारे प्यारे प्रश्न मैंने लिए हैं, ये देखिएगा ये वाला प्रश्न क्या कह रहा है, ए स्क्वायर ये है आपका और ये four A square B square C square, ये भी आपका 2019 और 2009 12 17 18 एनसीईआरटी एग्जाम्पल में भी दे रखा, बहुत ही प्यारा प्रश्न है, इंपॉर्टेंट है, काफ़ी बार आ चुका है, कई मॉडल पेपर में दे रखा है। चलिएगा अगला प्रश्न देखिएगा, ये चौथा प्रश्न A A plus B plus two C, ये यहाँ पर ये B plus C plus two A और यहाँ पर C plus A plus two B बराबर ये प्रूफ करना है टू ब्रैकेट में A plus B plus C का होल पावर तीन, ये ये भी काफ़ी बार आया है, इंपॉर्टेंट प्रश्न है और ये पेपर में भी कई बार लगातार आ चुका है। चलिएगा आपको देखिएगा ये आपका पांचवा प्रश्न क्या करेगा, A minus B minus C, ये इस तरह से दे रखा है और ये A plus B plus C की पावर होल तीन, ये प्रूफ करना है आपको। बहुत ही प्यारा प्रश्न है, लाजवाब प्रश्न है, इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट ये तो मुझे बताने की जरूरत नहीं है, इसी तरीके के पेपर में आएंगे, इनसे बाहर नहीं आएगा। ये देखिएगा छठा प्रश्न इस तरह से है, ये वन प्लस ए है, यहाँ पे वन प्लस बी है, यहाँ पे वन प्लस सी है और ये प्रूफ क्या करना है, ए बी सी ब्रैकेट में one plus one upon A plus one upon B plus one upon C, ये आपको प्रूफ करना है। कोई दिक्कत वाली बात नहीं, टेंशन नहीं लेना, इसको प्यार से सॉल्व करना है। चलिएगा आगे देखिएगा, आगे जो प्रश्न आपको दे रखा है ये सातवां है, ये आपका क्या दे रखा है, B square C square C square A square, ये बराबर ये आपको जीरो प्रूफ करना है, ये जीरो प्रूफ करना है। बहुत ही प्यारा प्रश्न है सातवां। ये देखिएगा आठवें प्रश्न पर आ जाते हैं। आठवां प्रश्न क्या है, ये A minus B, B minus C और सी माइनस ए प्रूफ करना है आपको। ये आठवां प्रश्न है, ये इतना प्रूफ करना है ये बराबर, ठीक है। ये तो आपको दिखाई दे रहा होगा। चलिएगा और नौवें प्रश्न को देखिएगा, नौवां ये पाँच में पाँच नंबर में आता है, A plus B पी प्लस क्यू और एक्स प्लस वाई, ये बी प्लस सी या सी प्लस ए, ये Q plus R, R plus P और ये ये, तो ये बराबर ये प्रूव करना है आपको two A B C P Q R X Y Z, ये इस तरह से प्रूव करना है, ठीक है। चलिएगा, और ये देखिएगा दसवां ये प्रश्न है आपका, ये आपको ये प्रूव करना है, ये ए क्यू प्रूव करना है, ठीक है। बहुत ही प्यारे प्यारे प्रश्न लिए हैं मैंने, इनको जरूर करना है आपको, ठीक है। ये सारणिक में से ही प्रश्न आता है आठ नंबर का, ये तो आना ही आना है, ये तो सौ परसेंट आपका आना ही आना है। प्रश्न क्या है ये देखिएगा, आव्यूह विधि से हल कीजिए, निम्नलिखित समीकरण समूह को आव्यूह विधि से हल कीजिए। देखिए ये दो प्रश्न मैंने इसमें जोड़ दिए हैं, एक समीकरण ये दे रखी है, ये देखिए कितनी बार आया है, दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह, दस से लेकर 2020 तक लगातार आ रहा है, 2022 में भी आया था, 21 में पेपर हुए नहीं थे। ये आपका एन सी ई आर टी के सॉल्व्ड एग्जाम्पल में भी दे रखा है और एक्सरसाइज में भी दे रखा है। ये कितना x plus Y plus Z बराबर छः, x minus Y plus Z बराबर दो, two X plus Y minus Z बराबर एक। यहाँ पर ये क्या है, ये है x three X plus Y plus two Z, ये यहाँ पर क्या लिख रहा है, टू जेड लिख रहा है, लिख लेना आप, ठीक है। तो ये कितना लिख रहा था, ये लिख रहा है आपका तीन X plus Y plus two Z बराबर तीन। ये यहाँ पर लिख रहा है माइनस टू एक्स प्लस तीन वाई प्लस जेड बराबर ये भी तीन है। यहाँ पर x plus two Y plus Z बराबर चार। चाहो तो इसका भी स्क्रीनशॉट ले सकते हो आप, समझ में आ गई बात। चलिएगा, ये चीज़ आपको दिखाई दे रही होगी, इसमें कोई नहीं समझ में आए तो पूछ लेना, वीडियो क्वालिटी को बढ़ा लेना, सब कुछ दिखाई दे जाएगा। ये देखिएगा आगे, ये आपका ए बराबर इतना है तो ए इनवर्स ज्ञात करना है आपका, ए इनवर्स निकालने के लिए पूछ ले। और इससे पहले मॉडल पेपर मैंने सॉल्व कराया था तो उसमें क्या दे रखा था आपका, ए बी का होल इनवर्स निकाला था, दो आव्यूह आपको दे रखे थे। तो ये कैसे निकलता है, ये निकलता है B inverse into A inverse, इस तरह से, ठीक है। तो घबराने की बात नहीं है, ये इसी तरीके से आपको सॉल्व करना है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। आई होप कि आप ये सवाल को कर पाए हैं और समझ पाए हैं। इनका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा और हाँ, वीडियो को लाइक करना और अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर करना, ठीक है। और मैं आपको देखिए इसमें मैंने देखिए क्या क्या दे रखा है। देखिए ये एक मेरे पास में पीडीएफ मैंने पहले ही बना रखी है, इसमें देखोगे तो आप देखिएगा इसमें मैंने सारे मैथ की हर चीज़ इसमें लिख रखी है। ये देखिए, ये देखिए यहाँ पे ये सूत्र हैं, सूत्र लिखना चाहो सूत्र लिख लीजिए। फिर ये देखिएगा ये सूत्र हैं, फिर इसके बाद में ये समाकलन के इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट फार्मूला है डायरेक्टली, फिर ये समाकलन के वेरी वेरी इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चंस हैं। इसी तरीके से फिर इसमें आव्यूह सारणिक के इंपॉर्टेंट हैं, ये देखिएगा सॉल्यूशन भी कर रखा है। चाहो तो मैं ये पीडीएफ भी आपको प्रोवाइड करा दूंगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। इसमें देखिएगा वेरी इंपॉर्टेंट आठ अंक वाले प्रश्न ये जो मैंने दिए थे ये वो हैं। फिर उसके बाद में इसमें ही आपके ये सारणिक वगैरह के देखिएगा सदिश वाले दे रखे हैं, यानी कि सदिश वाले सवाल दे रखे हैं आपको, very important question आठ व पाँच अंक वाले जो प्रश्न हैं उनका सॉल्यूशन दे रखा है। यानी कि ये टोटल पीडीएफ वो है जिसमें पूरा मटेरियल आपका 95% का है। ये सारा पीडीएफ आपको प्रोवाइड हो जाएगा। देखिएगा ये रेखिक प्रोग्रामन के छः अंक के प्रश्न हैं, जो छः अंक आते ही आते हैं पक्के। इसमें चार प्रश्न दे रखे हैं, मात्र चार प्रश्न हैं, चार प्रश्न कर लोगे तो छः अंक क्लियर, छः अंक इसमें चार अंक क्लियर हो जाएंगे, ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। चलिएगा, मैथ की एक स्ट्रेटजी वीडियो बना रहा हूँ मैं, किस तरीके से आपको पढ़ना है उस चीज़ को ध्यान रखेंगे और पूरा हम बात करेंगे, एनालाइज करेंगे, सारी चीज़ को समझेंगे, ठीक है। चलिएगा, तो वीडियो को लाइक करना, अपने दोस्तों तक शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना।